नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। दोस्तों, ये वाली वीडियो सभी बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, चाहे वो नाइन्थ क्लास में है, टेंथ में है, इलेवेंथ में है या फिर ट्वेल्थ क्लास में है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम अपनी बोर्ड कॉपी में या फाइनल एग्ज़ाम की कॉपी में किस तरह से आंसर्स को लिखें कि हम पूरे मार्क्स अचीव कर सकें, मैक्सिमम मार्क्स अचीव कर सकें। तो दोस्तों, बने रहें मेरे साथ और शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों, इस वीडियो में सबसे पहले मैंने एक फ़ाइन आर्ट और पेंटिंग का पेपर ही यहाँ पर सॉल्व किया है। पहले तो एक बोर्ड पैटर्न पे पेपर यहाँ पर बनाया है और फिर उसको सॉल्व किया है। जैसा कि आप लोग अपनी बोर्ड कॉपी में लिखते हैं, बिल्कुल ऐसा ही यहाँ पर मैंने लिखा है। तो दोस्तों, शुरू कर लेते हैं। आ, सभी को आप लोगों को पता है कि आपका जो पेंटिंग का एग्ज़ाम है उसके अंदर छः प्रश्न दिए जाएंगे। सभी प्रश्न आपको करने होंगे। एक, दो, तीन, चार नंबर का जो प्रश्न है वो दो नंबर के लिए है और प्रश्न संख्या पाँच जो है वो तीन अंक के लिए है और इसी तरह प्रश्न संख्या छः चार अंक के लिए है। और बेटा ये एक घंटे का पेपर आपका होने वाला है, पंद्रह नंबर के लिए ये पेपर होने वाला है। तो आ, सबसे पहला प्रश्न आपको यहाँ पर जो खंड ए में दिया गया है वो है बंगाल शैली के किन्हीं दो चित्रकारों और उनकी कलाकृतियों के विषय में संक्षिप्त टिप्पणी दीजिए। तो दोस्तों देख लेते हैं, ये है बेटा आप लोगों की आंसर कॉपी जो यहाँ पर मैंने आप लोगों के लिए तैयार की है। तो सबसे पहले खंड ए, क्योंकि आपने खंड ए का आंसर दिया है तो खंड ए से हम इसको लिखेंगे। और क्योंकि आपसे बंगाल शैली के किन्हीं दो चित्रकारों के बारे में पूछा गया था तो दो चित्रकारों के नाम है अवनींद्रनाथ टैगोर और नंदलाल बोस। ऊपर हमने मेंशन कर दिया है कि बंगाल शैली के किन्हीं दो चित्रकारों के नाम। बेटा क्वेश्चन लिखने की यहाँ पर बिल्कुल भी आपको आवश्यकता नहीं है, आपको सिर्फ आंसर लिख करके और कौन से खंड का आंसर है उस तरीके से अपने आंसर्स की शुरुआत कर देनी है। अब उन्होंने पूछा था कि कलाकृतियों के बारे में बताओ, तो कलाकृतियां सबसे पहले कलाकृति जो दी है वो है यात्रा का अंत, और ये कलाकृति है अवनींद्रनाथ टैगोर की। किनकी? क्योंकि इन्हीं कलाकार की कलाकृतियों के बारे में बात करनी थी तो अवनींद्रनाथ टैगोर की कलाकृति को उठा लिया है। कलाकृति का नाम यात्रा का अंत है, जिसको अवनींद्रनाथ टैगोर ने उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में टेम्परा और वॉश पद्धति के मिश्रण से चित्रित किया था। तो इस चित्र में एक थके हारे ऊंट को चित्रित किया गया है। इस चित्र को जीवन संध्या नाम से भी जाना जाता है। बेटा एक चीज हमेशा आप ध्यान रखेंगे कि दो नंबर का प्रश्न है तो उसमें सिर्फ दो नंबर के बराबर लिखना है। बेशक आपको ये चित्र बहुत अच्छे से याद है, आप बहुत अच्छे से इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं, लेकिन फिर भी हमें उतना नहीं लिखना है, हमें सिर्फ ज़रूरी चीज़ लिखनी है। और जिस जो चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जैसे इस चित्र का जो दूसरा नाम है जीवन संध्या, तो उसको आपको अंडरलाइन भी यहाँ पर कर देना है। इसी तरह दूसरा चित्र यहाँ पर उठाया गया है, चित्र का नाम है शिव और सती, और ये नंदलाल बोस का चित्र है। तो इस कलाकृति का अंकन नंदलाल बोस ने उन्नीस सौ ईस्वी में किया। यह बंगाल शैली की निजी विशेषता यानी वॉश पद्धति में चित्रित की गई है। इस चित्र में भगवान शिव एवं माता पार्वती से संबंधित एक पौराणिक दृश्य को चित्रित किया गया है। बस इतना ही लिखकर इसके अंदर बेटा आपको छोड़ देना है। चलते हैं आपके क्वेश्चन पेपर के सेकंड क्वेश्चन पे, जो है अपने पाठ्यक्रम में शामिल किन्हीं दो कलाकारों, जिसमें कि एक मूर्तिकार और एक ग्राफिक कलाकार का नाम बताइए और उनकी कलाकृति के विषय में लिखिए। लगभग बिल्कुल पहले जैसा प्रश्न है, लेकिन वहाँ पे बंगाल शैली की बात हो रही है और यहाँ पर मूर्तिकार और ग्राफिक कलाकार की। तो सेम ऐसे ही लिखेंगे, मूर्तिकार देवी प्रसाद राय चौधरी और ग्राफिक कलाकार सोमनाथ होर। ठीक है, अब इनकी कलाकृतियों को उठा लेंगे तो श्रम की विजय, तो श्रम की विजय जो मूर्ति शिल्प है इसके मूर्तिकार का नाम देवी प्रसाद राय चौधरी है। इन्होंने इस मूर्ति में चार मजदूरों को लकड़ी की बल्लियों की सहायता से एक चट्टान को धकेलते हुए चित्रित किया है। बस और ज़्यादा कुछ मेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। इसका समय बता देना है कि देवी प्रसाद राय चौधरी ने इस मूर्ति शिल्प का अंकन उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में किया है। बेटा एक चीज़ और ध्यान रखिए, अगर आपको ऐसे उन्नीस सौ चौवन आपको पूरा का पूरा याद नहीं आ रहा है कि आ, क्या सन था, तो आप 19वीं शताब्दी भी लिख सकते हो अगर आपको 19वीं शताब्दी याद आ रहा है, है ना। उन्नीस सौ चौवन के बदले उन्नीस सौ अट्ठावन लिखना गलत होगा कि आपने कंफ्यूजन में उन्नीस सौ चौवन अट्ठावन लिख दिया तो वो गलत होगा, लेकिन आप उन्नीसवीं शताब्दी लिख सकते हैं। ठीक है बेटा। और अगर आपको बिल्कुल भी कुछ याद नहीं है तो इस लाइन को आप लिखें ही ना, लेकिन ऐसा ना करें कि जगह छोड़ दें, ठीक है, उसमें आपके मार्क्स कट सकते हैं। तो दूसरा है बेटा बच्चे जो कि ग्राफिक कलाकार की आ, आ, तो बेटा यहाँ पर ये जो बच्चे हैं ना, ये मूर्ति शिल्प नहीं है। देखो बेटा ये मेरे से थोड़ी सी यहाँ पे मिस्टेक हो गई है। बच्चे जो हैं वो ग्राफिक है, तो बच्चे ग्राफिक चित्र के ग्राफिक कलाकार का नाम है ना, ये मूर्तिकार बेटा मुझसे मिस्टेक से लिखा गया है यहाँ पे, तो ये सोमनाथ होर हैं। सोमनाथ होर ने इस ग्राफिक चित्र का निर्माण 1955 से 70 ईस्वी के मध्य एचिंग और एक्वाटिंट तकनीक से तांबा प्लेट के माध्यम से किया। आपको सिर्फ इतना लिखना है। अब आपका है क्वेश्चन नंबर तीन जो आपको यहाँ पर दिया गया है, और बेटा ये वाला प्रश्न भी आपको दो नंबर में ही पूछा गया है। तो प्रश्न है, भारत के प्रथम आधुनिक मूर्तिकार के विषय में बताइए, उनकी कला शैली के आधार पर उनकी किसी एक कलाकृति का संक्षिप्त विवरण दीजिए। तो प्रथम आधुनिक मूर्तिकार के बारे में आपसे पूछा है और उनकी एक कलाकृति के बारे में भी आपको बताना है।
तो राम किंकर बैज सबसे पहले भारत के पहले आधुनिक मूर्तिकार हैं। तो भारत के प्रथम आधुनिक मूर्तिकार के तौर पर रामकिंकर बैज को जाना जाता है। इनका जन्म 1910 में बंगाल के बांकुड़ा जिले में हुआ था। 15 वर्ष की आयु में इनका जो चित्र था सीता एक्साइल प्रवासी नामक पत्रिका में प्रकाशित हुआ। ये रामकिंकर बैज के बारे में थोड़ा सा आपको इंट्रोडक्शन देना है कि रामकिंकर बैज कौन थे, कहाँ जन्म हुआ, किस लिए फेमस हुए। इसके बाद इनकी कलाकृति के बारे में बेटा आप बता दोगे, जो भी कलाकृति आपके सिलेबस में दी गई है, जैसे कि संथाल परिवार दी गई है। तो संथाल परिवार मूर्ति शिल्प का अंकन राम किंकर बैज ने 1938 ईस्वी में सीमेंट एवं कंक्रीट माध्यम में किया था। वर्तमान में यह मूर्ति शांति निकेतन पश्चिम बंगाल प्रांगण में स्थापित है। इस मूर्ति शिल्प में राम किंकर बैज ने संथाल जनजाति के एक परिवार को, परिवार के चार सदस्यों को अपने सामान के साथ प्रस्थान करते हुए अंकित किया है। रामकिंकर बैज ने अपनी कला के माध्यम से समाज के पिछड़े वर्गों को एवं उनकी जीवन शैली को प्रदर्शित किया। देखो बेटा, हमें ना सबसे पहले क्वेश्चन के लैंग्वेज को समझना होता है। इसके अंदर पूछा गया था कला शैली को बताएं, उनकी कलाकृति के माध्यम से उनकी कला शैली। तो सबसे पहले उनकी कलाकृति के बारे में बता दिया और थोड़ा सा उनकी कला शैली के बारे में बता दिया। कला शैली क्या हो गई, जैसे कि उन्होंने चित्रों में पिछड़े वर्ग को चित्रित किया, तो ये उनकी शैली के बारे में थोड़ी सी बात हो गई है, है ना बेटा। इस तरह से हमें अपने क्वेश्चंस के आंसर देने हैं और याद रखना है कि अगर क्वेश्चन कम मार्क्स का है, दो मार्क्स का है, तो हमें बहुत ज़्यादा उसमें नहीं लिखना है। आपका क्वेश्चन नंबर फोर बेटा यहाँ पर आपको दिया गया है कि बंगाल शैली की प्रसिद्ध वॉश चित्रण पद्धति का विवरण दीजिए। अवनींद्रनाथ टैगोर इससे किस प्रकार संबंधित है, विवेचन कीजिए। देखिए बंगाल शैली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और मुझे लगता है कि फाइनल एग्जाम में इस पर आपसे क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। हाँ, तो बंगाल शैली की विशेषता थी वॉश चित्रण पद्धति। तो यहाँ पर आपको वॉश चित्रण पद्धति की डिटेलिंग करनी है सबसे पहले और फिर बताना है कि वो किस तरह से रिलेटेड थी अवनींद्रनाथ टैगोर से। तो वॉश पद्धति के बारे में बताते हैं तो भारत में सर्वप्रथम वॉश पद्धति का प्रयोग बंगाल शैली में किया गया। वॉश पद्धति जल रंग की ही एक विधा है। इसके अंतर्गत जल रंग का प्रयोग मोटी हैंडमेड शीट पर किया जाता है। शीट पर जितनी बार नया रंग लगाया जाता है उतनी बार शीट को पानी से धोया जाता है, जिससे आवश्यकता अनुसार रंग शीट सोख लेती है एवं अतिरिक्त रंग पानी के साथ बह जाता है। वॉश पद्धति मूलतः लाइन ड्राइंग है और रेखा पर आधारित ये कला है जो कि चित्र में एक रहस्यमय वातावरण उत्पन्न कर देती है। तो वॉश पद्धति के बारे में थोड़ा सा हम और यहाँ पर लिखेंगे क्या कि किस तरह से रिलेट करते हैं अवनींद्रनाथ टैगोर इस चीज़ से। वॉश पद्धति के बारे में जितना हमको पता था लिख दिया, और क्योंकि दो नंबर में है तो बहुत ज़्यादा लिखने की आवश्यकता नहीं है। तो भारत में वॉश पद्धति से कलाकारों का परिचय कराने का जो श्रेय है बेटा वो जाता है अवनींद्रनाथ टैगोर को, ठीक है। और सर्वप्रथम वॉश पद्धति का जो वॉश पद्धति में जो चित्रण किया था वो अवनींद्रनाथ टैगोर ने किया था। और ये उन्होंने सीखा था किससे? मतलब जापानी कलाकार से। उन जापानी कलाकार का नाम था याकोयामा टाइकान और हिंसिंदा। इनसे इन्होंने इस वॉश तकनीक को सीखा था। बंगाल कला शैली के माध्यम से इन्होंने इसका प्रचार व प्रसार किया था। अच्छा बेटा, अब आपके चार क्वेश्चन हो गए। अब चार क्वेश्चन के बाद देखो आपका जो है खंड बी यानी कि खंड बा शुरू हो रहा है। बेटा खंड बी में जो यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिया गया है क्वेश्चन नंबर पाँच, ये तीन नंबर का प्रश्न है बेटा आपका। प्रश्न पढ़ लेते हैं। आधुनिक मूर्तिशिल्प जिसमें एक गरीब परिवार का अंकन कर मूर्तिकार को पुरस्कार स्वरूप भारत के राष्ट्रपति से सोने की पट्टिका प्राप्त हुई थी। तो ये चित्र आपको पहचानना है कि एक आधुनिक मूर्ति चित्र, सॉरी, एक मूर्ति शिल्प आपको पहचानना है जिसमें एक गरीब परिवार का अंकन किया है मूर्तिकार ने और उसको पुरस्कार में राष्ट्रपति से सोने की पट्टिका मिली है। तो सबसे पहले तो उस मूर्ति शिल्प के मूर्तिकार का नाम आपको बताना है। दूसरा, मूर्ति शिल्प का नाम बताना है एवं उसमें प्रयोग की गई कला सामग्री के विषय में बताना है। तीसरा बेटा, मूर्तिकार ने इस मूर्ति शिल्प में क्या दिखाने का प्रयास किया है ये बताना है। तो अगर आप तीनों क्वेश्चंस के आंसर देते हैं तो one plus one plus one इस तरह से करके आपको तीन मार्क्स इसमें मिलेंगे। और बेटा अगर आपको ये वाला क्वेश्चन नहीं आता है तो इसके नीचे वाला क्वेश्चन आप कर सकते हैं, जिसमें आपसे पूछा गया है कलाकृति जिसमें एक महिला के चेहरे रहित, महिला को चेहरे रहित सफ़ेद साड़ी पहने हुए दिखाया गया है। उसने अपने घुटनों पर एक वयस्क बीमार व्यक्ति को लेटाया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर भी आपको एक जो चित्र है उसको पहचानना है, कलाकृति को पहचानना है और पहले क्वेश्चन की तरह ही तीनों क्वेश्चन का आंसर देना है। पहला है कलाकृति और कलाकार का नाम बताओ। दूसरा, कलाकार द्वारा इस पेंटिंग में किन भावनाओं को प्रकट किया गया है। आपकी समझ के अनुसार इस पेंटिंग में केंद्रीय महिला आकृति कौन सी हो सकती है? संक्षेप में कुछ सौंदर्य गुणों की सराहना करें जिनकी आप इस कलाकृति में प्रशंसा करते हैं। तो बेटा समझिए कि आपको इसका फर्स्ट जो है, जो पहला प्रश्न है पांचवें का, वो आपको नहीं आता, समझिए, ठीक है। तो हम इसका करेंगे कौन सा, और वाला प्रश्न। तो और वाले प्रश्न को करने के लिए हमें कैसे क्वेश्चन शुरू करना है? देखो बेटा, वैसे मैं दोनों क्वेश्चन सॉल्व करके आपको बता सकती थी, लेकिन मैंने सिर्फ यहाँ पर एक ही क्वेश्चन सॉल्व किया है क्योंकि मैं आप लोगों की तरह ही बोर्ड एग्जाम पैटर्न को फॉलो करके यहाँ पर आपकी एक आंसर शीट को तैयार कर रही हूँ, ठीक है बेटा। लेकिन आ, इस ये जो मैंने एक पूरा का पूरा मॉडल टेस्ट पेपर आप लोगों का बनाया है, इसका सॉल्यूशन मैं जल्दी से जल्दी अपलोड कर दूँगी, जिसके अंदर और वाला भी आ, और, और से पहले वाला भी क्वेश्चन का आंसर दूंगी।
देख लेते हैं बेटा आपका और वाला प्रश्न का आंसर। तो सबसे पहले तो आप खंड बा अच्छे से मेंशन कर देंगे और और करके आप इसका सॉल्यूशन दे देंगे कि पहला जो आंसर है, प्रश्न लिखने की ज़रूरत नहीं है, जिसमें आपसे कलाकृति और कलाकार का नाम पूछा गया है। तो कलाकृति का नाम मदर टेरेसा है और कलाकार का नाम एम एफ हुसैन है। और आपका जो यहाँ पर सेकंड पॉइंट में पूछा गया था कि क्या दिखाया गया है, तो कलाकार के द्वारा इस चित्र में ममता, सहयोग तथा मानवीय संवेदनाओं को दर्शाया गया है। इस चित्र में विश्व प्रसिद्ध ममतामयी मदर टेरेसा तथा उनकी संस्थाओं द्वारा किए जा रहे मानवीय संवेदना से परिपूर्ण विभिन्न कार्य रूपों को दर्शाया गया है। थर्ड क्वेश्चन में आपको बताना था कि कौन सी आकृति आपको मेन लगती है इसमें। तो हमको लगता है कि इस चित्र में नीले बॉर्डर वाली सफ़ेद साड़ी पहने महिला आकृति को केंद्रीय आकृति के रूप में चित्रित किया गया है। इन्हें मदर टेरेसा के रूप में पहचान मिली है। इस महिला आकृति ने नीले बॉर्डर वाली सफ़ेद साड़ी पहनी हुई है, जिसके पल्लू से वह एक बालिका को आश्रय प्रदान करती प्रतीत होती है। इसके साथ ही उनके घुटनों पर एक वयस्क बीमार आदमी लेटा हुआ है, जिसको कि वह दाहिने हाथ से आशा, धैर्य तथा हिम्मत रखने का संकेत दे रही है। चित्र में तेलीय और एक्रेलिक रंगों का अद्भुत संयोजन चित्रकार ने यहाँ पर दिखाया है। शांत एवं सौहार्दपूर्ण रंगों का प्रयोग चित्र में किया गया है। चित्र को तीन भागों में बांटकर चित्रकार ने अपनी भावनाओं को अभिव्यक्ति दी है। जीवन की तमाम खुशियों का सार समेटे हरे रंग की पत्तियों को भी चित्रकार ने चित्र में बखूबी दिखाया है। बेटा, इसके बाद आ जाता है आपका लास्ट प्रश्न, जो कि आपसे चार नंबर में यहाँ पर पूछा गया है और वो है आपका खंड सी में। प्रश्न नंबर छः आपको बोला गया है कि भारतीय राष्ट्रीय ध्वज का चरणबद्ध विकास, राष्ट्रीय ध्वज के चरणबद्ध विकास पर निबंध लिखिए। दोस्तों, ये क्वेश्चन भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, तो क्योंकि आपको निबंध लिखना है किस पर, चरणबद्ध विकास पर राष्ट्रीय ध्वज के। तो सबसे बड़ा प्रश्न है, चार नंबर का प्रश्न है, आपको अच्छे से इसको सॉल्व करना है, लेकिन उससे पहले खंड सा आपको मेंशन कर देना है। अब बेटा इससे आप थोड़ा कंफ्यूज ना हो, उधर खंड ए बी सी लिखा हुआ है और यहाँ पे खंड आ बा सा लिखा है। थोड़ा सा हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के चक्कर में ऊपर थोड़ा सा ए बी और सी हो गया है, लेकिन यहाँ पर हमने खंड सा लिख दिया। तो बेटा उत्तर छः हम यहाँ पर देखेंगे, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे के विकास के तीन चरण हैं। सबसे पहले पहला चरण, ये हम शुरुआत कर रहे हैं, किसी निबंध की शुरुआत हम कैसे करते हैं उस तरीके से इस क्वेश्चन का आंसर हमको यहाँ पर देना है।
तो प्रथम चरण 1906 में हुआ था, कांग्रेस की सभा का आयोजन किया गया था, उस वक्त हुआ था। द्वितीय चरण 1921 में था इसका, जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विजयवाड़ा अधिवेशन था उस वक्त। और बेटा तीसरा चरण उन्नीस सौ सैंतालीस जुलाई में, जब आज़ादी से पहले इसको राष्ट्रीय ध्वज घोषित किया गया था और फिर 15 अगस्त को लाल किले पर इसको राष्ट्रीय ध्वज के तौर पर फहराया गया था। अब राष्ट्रीय ध्वज, ये हमने बहुत ही छोटी सी एक तरह से हिंट दी है ऊपर कि हम इन सब चीज़ों को एक्सप्लेन करेंगे नीचे, ठीक है। तो राष्ट्रीय ध्वज के विकास के तीन चरणों का उल्लेख निम्नलिखित है। प्रथम चरण को सबसे पहले आप एक्सप्लेन करेंगे कि हिंदू मुस्लिम एकता को भंग करने के उद्देश्य से 1905 ईस्वी में बंगाल का विभाजन ब्रिटिश शासकों की सोची समझी एक चाल थी, जिसके विरोध में कलकत्ता के पारसी बगान में 7 अगस्त 1906 को कांग्रेस सभा का आयोजन किया गया। यहाँ पर भारत का पहला राष्ट्रीय ध्वज फहराया गया। इसमें हरे, पीले, लाल तीन रंग क्षैतिज समानुपातिक पट्टियों में विभक्त थे। शीर्ष पर हरी पट्टी में आठ सफ़ेद कमल के एक सीध में कमल के जो फूल हैं या कलियाँ हैं अंकित की गई थीं। मध्य की पीली पट्टी में गहरे रंग से वंदे मातरम देवनागरी लिपि में लिखा गया था, जबकि नीचे की लाल पट्टी में बाईं ओर सफ़ेद रंग से सूर्य तथा दाहिनी ओर अर्धचंद्र और उसके ऊपर एक सितारा अंकित किया गया था। बेटा ये हमारा सबसे पहला जो तिरंगा था नाइनटीन उन्नीस सौ छः, नाइनटीन हंड्रेड सिक्स में जो हमारे तिरंगे का प्रथम चरण माना जाता है, तो बेटा ये वो वाला है, ठीक है। अब उसके बाद द्वितीय चरण में हमारे तिरंगे में क्या-क्या चेंजेस आए, तो ये चेंजेस आए 1921 ईस्वी में। कब? जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विजयवाड़ा अधिवेशन के दौरान आंध्र प्रदेश के एक युवक पिंगली वेंकैया ने इसको तैयार किया था, ठीक है, किसको? दूसरे ध्वज के डिजाइन को, और उन्होंने इसके संचालक मोहनदास करमचंद गांधी जी को इसको सौंप दिया था। यह ध्वज दो क्षैतिज रेखा हरी और लाल पट्टियों से बना था तथा मध्य में गांधी जी का चरखा अंकित किया गया था। हरी पट्टी मुस्लिम समुदाय, समुदाय का प्रतिनिधित्व करती थी और जो लाल पट्टी है वो हिंदुओं का प्रतिनिधित्व करती थी, जबकि चरखा क्रांतिकारियों का प्रतीक चिन्ह था। तो बेटा ये था हमारे तिरंगे का दूसरा स्वरूप जो कि 1921 की बात है। उसके बाद हमारा तृतीय चरण, यानी कि जो हमारा फाइनल तिरंगा है, हमारा राष्ट्र ध्वज है, जिसको आज हम अपने राष्ट्र ध्वज के तौर पर जानते हैं, वो हमें कब मिला? तो भारतीय राष्ट्र ध्वज तिरंगे का वर्तमान स्वरूप, ठीक है। तो भारत के लोगों की भावनाओं, राजनीतिक व सामाजिक आकांक्षाओं तथा स्वतंत्रता के लिए संघर्षरत आंदोलनकारियों की चाहतों को ध्यान में रखते हुए गहन विचार विमर्श के बाद भारतीय संविधान सभा ने 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के रूप में इस तिरंगे को स्वीकृति प्रदान करी। भारत का राष्ट्रीय ध्वज तीन रंगों वाला अर्थात तिरंगा भारत के लोगों का गौरव तथा उनकी अंतर्राष्ट्रीय पहचान का प्रतीक है। जैसा कि आपको अभी पता भी है ना, जैसे कि यूक्रेन में हो रहा है और आ, रूस में रूस ने यूक्रेन पर युद्ध कर दिया है, तो वहाँ पर आपको पता है ना कि तिरंगा लगा रहे हैं इंडियंस, तो वो बच कर के आ रहे हैं। तो ये हमारे राष्ट्र ध्वज की पहचान है और हमारे लिए एक प्राउड मोमेंट है। तो राष्ट्र ध्वज की जो लंबाई व चौड़ाई का अनुपात है वो तीन अनुपात दो है। ये चीज़ आप ज़रूर याद कर लें अगर आप इस क्वेश्चन को याद कर रहे हैं या एग्ज़ाम में आ जाता है तो आपको पता होना चाहिए कि तीन अनुपात दो क्या होता है। तो बेटा अगर ध्वज की लंबाई हम तीन सेंटीमीटर लेते हैं तो चौड़ाई दो सेंटीमीटर, और अगर लंबाई छः सेंटीमीटर लेते हैं तो चौड़ाई चार सेंटीमीटर। इस तरह से ये सेंटीमीटर का मीटर और किलोमीटर हो सकता है। ठीक है, समझ रहे हैं ना? मतलब जो रेशियो है, जब आपने नाइन्थ टेंथ में सरलतम रूप में विभक्त कीजिए वाला क्वेश्चन किया होगा ना मैथ्स में, जब हम उसके अंदर सबसे छोटी से छोटी रेशियो को निकालते थे काटने के बाद, है ना, ये वही चीज़ है, वही रेशियो है। यानी कि लंबाई हमेशा उसकी तीन रहेगी और चौड़ाई दो रहेगी सरलतम रूप में करने पर। ठीक है, तो यह ध्वज तीन समानुपातिक क्षैतिज रंगीन पट्टियों से निर्मित है। सबसे ऊपर केसरिया रंग है बेटा, इसमें मध्य में सफ़ेद, नीचे हरे रंग की पट्टी दी गई है। बीच की सफ़ेद पट्टी में उसकी चौड़ाई के बराबर गहरे नीले रंग से बना चौबीस तीलियों वाला धम्मचक्र, जो कि अशोक चक्र है, वो लिया गया है, जिसे अशोक के सारनाथ स्तंभ के शीर्ष से लिया गया है। देखो बेटा, हमारा ये चार नंबर का क्वेश्चन है और हमने इसमें काफ़ी कुछ लिख दिया है। इससे ज़्यादा हमें इसके अंदर नहीं लिखना, वरना हम यहाँ पर इसका जो हमारा राष्ट्रीय तिरंगा है उसका जो प्रतीकात्मक अर्थ है हम वो भी दे सकते हैं, लेकिन वो एक अलग क्वेश्चन होगा। जब पूछा जाएगा कि राष्ट्रीय ध्वज का जो प्रतीकात्मक अर्थ है वो बताइए, तब उसके अंदर आप उसका मतलब हरा, नारंगी, सफ़ेद और चक्र का ब्लू कलर को आप एक्सप्लेन करोगे। ठीक है, तो बेटा ये था आपका पूरा का पूरा मॉडल टेस्ट पेपर, जिसको मैंने आपकी बोर्ड कॉपी कैसे आप लिखोगे अपनी प्री बोर्ड में या फिर बोर्ड में, जिससे कि आप मैक्सिमम मार्क्स अचीव कर सको, उसके लिए तैयार किया है। बेटा इस वीडियो से सिर्फ पेंटिंग वाले स्टूडेंट्स ही नहीं, जो दूसरे सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स हैं वो भी देख सकते हैं कि हमको कितना लिखना है और कैसे लिखना है, किस तरह से हमें अपनी फाइनल एग्जाम की कॉपी या बोर्ड कॉपी को तैयार करना है।
अच्छा, एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, लास्ट में आप ऐसे समाप्त जरूर लिख दें, ठीक है। और उसके बाद बेटा जो आपकी शीट बची है या ब्लैंक पेपर बचे हैं उसको आप इस तरह से कट कर दें। तो ये है पैटर्न आपका लिखने का तरीका जिससे कि आप मैक्सिमम मार्क्स बेटा अचीव कर सकते हैं। दोस्तों आशा करती हूँ बच्चे आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और ये वीडियो देखने के बाद आप बहुत अच्छे से मार्क्स अपने pre board and board exam में अचीव कर पाएंगे। मेरी बस एक ही गुजारिश है बच्चे आपसे, मेरी वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और बच्चे चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।